Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, मैं आज आपके लिए एक टॉपिक लेकर आया हूँ, लहसुन यानी रसौन। इसको Garlic भी हम कहते हैं और इस शब्द से आप काफ़ी परिचित हैं, बहुत पॉपुलर चीज़ है और हमारी किचन का एक अमूल्य पार्ट भी है। हम इसे डेली प्रयोग भी करते हैं अपने खाने या खाने की वस्तुओं में और इसका खूब हम प्रयोग करते हैं, लेकिन हमें इसके गुणों के बारे में बिल्कुल भी हम इससे परिचित नहीं हैं। तो आयुर्वेद इसे किस तरह से देखता है, क्या इसके गुणों को डिफाइन करता है, आज मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा कि हमारे शरीर के स्वास्थ्य के लिए कितना लाभदायक है, कितना फ़ायदेमंद है, किस तरह से हम इसे प्रयोग कर सकते हैं। सो, अगर हम इसके गुणों की बात करें तो आयुर्वेद में इसको काफ़ी अच्छा माना गया है, सर्वोत्तम माना गया है। ये त्रिदोष नाशक इसको कहा गया है। और जो है सबसे पहले अगर इसके गुण की बात की जाए तो ये त्रिदोष नाशक है। त्रिदोष नाशक यानी तीनों दोषों, आयुर्वेद हमारे तीन प्रकार के दोष मानता है, वात, पित्त, कफ। वात हमारे 80 प्रकार के रोग होते हैं, पित्त हमारे 40 प्रकार के रोग होते हैं और कफ हमारे 20 प्रकार के रोग होते हैं। आयुर्वेद में हमारे 140 प्रकार के रोग माने गए हैं। तो उन्हीं में से ये तीनों 140 प्रकार के रोगों का शमन करने का सामर्थ्य रखता है। तो अगर इसके अलग से बात करें तो ये वातघ्न है। जितने भी हमारे शरीर के अंदर जोड़ के दर्द हैं या जॉइंट पेन जो भी हमारे शरीर के अंदर होते हैं या जितने भी संधिवात हैं या जो भी वात से संबंधित समस्याएं हैं, उन सभी में ये बहुत फ़ायदेमंद होता है और 80 प्रकार के वात की सभी समस्याओं का शमन करने का सामर्थ्य इसके अंदर होता है। तो इसको हम डेली प्रयोग कर सकते हैं। चाहो तो आप शाम को इसको जो है छोटे-छोटे पीस करके आप इसको प्रयोग कर सकते हैं और उसको आप छील लीजिए और छोटे-छोटे पीस करके आप शाम को निगल सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्मेल आती हो तो आप शाम को भिगो के छोड़ दीजिए और सुबह उसी को आप जो है पानी को निकाल कर फेंक दीजिए, सुबह तक ये जो है इसकी स्मेल ख़त्म हो जाएगी, आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। तो इसका जो है वात की समस्याओं को शमन करने का बहुत अच्छा गुण है। वहीं ये ये जो है हमारे शरीर की जो कलर होता है उसके लिए बहुत फाइन, उसको फाइन बना देता है, उसको अच्छा बना देता है। हमारे चेहरे पर तेज़ और कांति आ जाती है अगर हम इसका प्रयोग करते हैं। हमारे अंदर एनर्जी आ जाती है और पूरे शरीर के ऊपर एकदम लालिमा छा जाती है। तो अगर हम इसका प्रयोग करेंगे तो ये काफ़ी उसमें हेल्पफुल साबित होगा। वहीं इसका एक गुण होता है, ये पित्त और कफनाशक माना गया है। पित्त की जितनी भी समस्याएं हैं उनको भी ये शमन करता है। वहीं ये कफ दोष जितने भी हमारे होते हैं उन सभी में बहुत लाभकारी साबित होता है। कफ के कितने भी समस्याएं हों उनमें ये बहुत लाभकारी है। और इसके अलावा इसको हृदय नाशक भी माना गया है, यानी हार्ट की कितनी भी प्रॉब्लम्स हो ये उन सभी में, गैस की कोई भी समस्या हो पेट से संबंधित, उन सभी में बहुत इसका ज़बरदस्त प्रयोग है। यानी जितने भी हमारे हार्ट से संबंधित समस्याएं हैं वो सभी इसके ठीक हो जाती हैं।
और इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल लेवल को ये बिल्कुल कंट्रोल में रखता है और हमारे कलर को बिल्कुल फाइन कर देता है। इसके अलावा हमारे ब्लड को बिल्कुल ये हल्का बना के रखता है, पतला बना के रखता है, तो इसको गाढ़ा नहीं होने देता। तो इसका ये बहुत अच्छा गुण है कि हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ने नहीं देता और हमें नियंत्रित करके रखता है। तो हमें कोई भी ब्लॉकेज, कोई भी समस्या हो, उससे जल्दी ठीक हो जाती है। इसके अलावा गैस की कोई भी समस्या हो, हमारे पाचन को ये बहुत दुरुस्त रखता है, बहुत अच्छा रखता है। पाचन की कोई भी समस्या रहती हो, मन अपने आप की अग्नि जो है अच्छे से काम ना कर रही हो, आपको ठीक प्रकार से भूख ना लगती हो, तो आपको ये बहुत अच्छा काम करेगा। इसको आप शाम को जो है निगल सकते हैं, छोटे छोटे पीसेस के ले लीजिए, दो से तीन, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। वहीं इसको जो है जितनी भी हमारी बवासीर और कोढ़ की समस्या होती हैं, पाइल्स वगैरह, इन सभी में बहुत अच्छा हेल्पफुल साबित होता है। पेट से संबंधित तो हैं ही सारी समस्याएं दूर करेगा ये, वहीं हमारी पाइल्स की समस्या को भी बहुत ज़बरदस्त इसके ऊपर प्रभाव है इसका। जिसको भी पाइल्स की समस्या हो, ब्लीडिंग वाली भी हो, तब भी इसका आप प्रयोग कर सकते हैं, बहुत अच्छा काम करता है, तो इसको आप ले सकते हैं। वहीं इसका एक जो प्रयोग है वो दर्द और जितने भी सूजन हमारे शरीर में होती हैं उसको बहुत अच्छे से इसका शमन करता है। दर्द हमारे शरीर में कहीं भी हो, मैंने आपको बताया अभी कि उसका एकदम शमन करता है। वहीं सूजन, हमारे शरीर के अंदर सूजन जो है कहीं भी आ गई हो तो उसमें आप इसको अच्छे से प्रयोग कर सकते हैं। वहीं हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छा काम करता है, हमारी आँखों की जो नेत्र रोग होते हैं उनसे भी हमें दूर रखता है। वहीं हमारी आँखों की जो ज्योति होती है उसको भी जो है अच्छा हमें बढ़ा देता है। तो ये काफ़ी हेल्पफुल है और इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। वहीं इसके अंदर और भी अन्य बहुत सारे गुण हैं, जैसे ये श्वास और कफनाशक भी है। जितनी भी हमारी स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं हैं उन सभी का ये निराकरण करता है और कफ कफ से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हमारे शरीर में पैदा होती हैं उन सभी पे कंट्रोल करता है। तो वात, पित्त, कफ तीनों प्रकार के दोष इससे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। गैस की समस्या, हृदय की समस्या और इन सारी समस्याओं में ये बहुत अच्छा काम करता है। अगर इसके प्रयोग की विधि बताई जाए तो इसको आप सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। इसको आप जो है डायरेक्ट इसके पीसेस ले लीजिए, उनको आप डायरेक्ट भी आप जो है यूज़ कर सकते हैं पानी के साथ। और इसके अलावा इसको आप भाजी बना के भी प्रयोग कर सकते हैं, सब्ज़ी के रूप में चटनी बना के इसको आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको चटनी या सब्ज़ी में ना पसंद हो तो आप इसको डायरेक्ट भी निगल सकते हैं। तो ये अपने जितने भी गुण हैं वो आपको प्रोवाइड करेगा और आपको इन रोगों से मुक्ति दिलाएगा। तो अगर इसको जो है वात की समस्या में अगर आप प्रयोग करना चाहते हो तो इसको जो है आप गाय के घी के साथ इसको आप फ्राई करके आप यूज़ कर सकते हैं, तो काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। वहीं अगर आपको पित्त से संबंधित समस्या हो तो आप इसको शहद के साथ मिला के प्रयोग कर सकते हैं, या किसी जो है मीठी या कोई हमारी जो शर शर्करा वगैरह होती हैं, उनके साथ आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। वहीं अगर आपको कफ की समस्या हो तो इसमें आप जो है शहद के साथ इसको आप प्रयोग कर सकते हैं, तो काफ़ी इसका लाभ आपको मिलता है। तो प्यारे दोस्तों, लहसुन काफ़ी काम की चीज़ है और इसको अगर मैं इसकी ख़ास बात करूं तो इसके अंदर अकेले के अंदर पांच रस होते हैं। जो पूरा भोजन हम करते हैं उसमें अकेले में छः रस होते हैं, लेकिन अकेला लहसुन हमें पांच गुण हमें प्रदान करता है। तो ऐसे इतने लाभ होने के बाद हम इसको क्यों ना प्रयोग करें। वहीं अगर इसको कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि जो है ये अपवित्र हमारे शरीर को कर देता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जिन्होंने आयुर्वेद को नहीं पढ़ा वो उसको ज़रूर पढ़ें एक बार, आपको इसके जो गुण हैं वो बिल्कुल पता चलेंगे और ये कितनी क्वालिटेटिव चीज़ है आपको उसके माध्यम से आपको पता चलेगा। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारी दी गई जानकारी काफ़ी पसंद आई होंगी। अगर आपको पसंद आई हो तो आप हमारे इस चैनल को जो है जुड़ सकते हैं और अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन हो, आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा और आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।